हैदराबाद में महिला डॉक्टर के साथ हुई हैवानियत को लेकर पूरे देश में गुस्सा है। पूरा देश आरोपियों के खिलाफ मौत की मांग कर रहा है। इसी कड़ी में ले़डी खली के नाम से विख्यात डब्ल्यू डब्ल्यू ई रेसलर कविता दलाल ने हैदराबाद रेप कांड पर बड़ा बयान दिया। कविता दलाल ने कहा कि अगर सरकार उन्हें जिम्मेदारी दे तो वे खुद ही दुष्कर्मियों को सरे बाजार में गोली मार दें। सरकार से अब किसी तरह की उम्मीद नहीं रही, क्योंकि सरकार या कानून आकर लड़कियों की सुरक्षा नहीं कर सकता। लड़कियां कमजोर नहीं हैं, जरूरत है लड़कों को मानसिकता बदलने की। इसके अलावा ले़डी खली ने कहा, भारत में आए दिन महिलाओं, लड़कियों के साथ दुष्कर्म, दुर्व्यवहार जैसी घिनौनी घटनाएं सामने आ रही हैं। मैं एक मजबूत लड़की हूं, लेकिन जो छोटी बहनें हैं, जो आज के समय में सड़क पर बाहर निकलने में भी डरती हैं, उनकी सुरक्षा कौन करेगा? वहीं कविता दलाल ने कहा कि सरकार दुष्कर्म मामले में आरोपियों को सख्त सजा दे। साथ ही कविता दलाल ने दुष्कर्म दुर्व्यवहार होते ही आरोपियों को चौराहे पर खड़ा कर गोली मारने की सजा की मांग की है।
देखो, ये जो घटना हुई है ये कोई आम दुर्घटना नहीं है, बहुत ही पीड़ादायक है। किसी की बेटी गई है दूसरों के अत्याचार से, और ये घटना कोई पहली घटना नहीं है। इससे पहले भी बहुत सारी घटनाएं हुई, बहुत सारे कैंडल मार्च निकले, लेकिन रिजल्ट कुछ नहीं हुआ। ये घटनाएं दोहराई गई, बार बार दोहराई गई। लोग सरकार को दोषी मानते हैं, कानून को दोषी मानते हैं, लेकिन मेरा ये मानना है कि सरकार आकर नहीं बचाएगी जब तक लोगों की मानसिकता नहीं बदलेगी, जब तक हमारी लड़कियां सुरक्षित नहीं हैं। और मैं तो मोदी सरकार से बड़ा विश्वास रखती हूँ उसमें, और भरोसा है मेरा कि जो सरकार, जो मोदी जी इतने बड़े-बड़े कड़े फैसले ले सकती है, धारा तीन सौ सत्तर, बुरके की घटना, बड़े-बड़े फैसले ले सकती है, उस मोदी से मेरा भरोसा है कि मोदी जी महिलाओं के लिए एक ऐसा कड़ा फैसला और लीजिए, या तो जो ये दोषी हैं उनको खड़ा करके सीधी गोली मार दो, क्योंकि लोगों के दिल में डर पैदा करना बहुत ज़रूरी है। एक छोटा सा उदाहरण, अभी जो ट्रैफिक में जो आपने फाइन लगाना शुरू किया कई कई हजार का, इसके पीछे आपकी मंशा सिर्फ एक ही थी कि लोगों के दिल में भय हो, डर हो, कानून को पढ़ें, रूल को पढ़ें, लोग सचेत हुए उसके बारे में। और ये सेम इस पे लागू होता है कि एक बार फिर ऐसा कुछ कड़ा कदम उठाओ कि लोग भयभीत हों, लोग डरें, सोचने से पहले भी डरें, घबराएं। जब, जब तक आग घर में नहीं लगती ना, तब तक रोंगटे खड़े नहीं होते, लोग उसके बारे में सोचते नहीं। अगर मैं महिला हूँ, मैं सुरक्षित हूँ, अगर मैं ये सोचकर बैठ जाऊँ कि मैं सुरक्षित हूँ, मुझे, मुझे कोई मतलब नहीं, नहीं, मेरी जिम्मेदारी है। और इसी तरह कानून अपना काम करता है, लेकिन कानून सही तरीके से लागू नहीं हो पाता। इस पे काम करने की ज़रूरत है। हमारी लड़कियों को सुरक्षा की ज़रूरत है।
आपको बता दें कि भारत की इकलौती डब्ल्यू महिला रेसलर कविता दलाल पिछले काफ़ी अरसे से अमेरिका में प्रशिक्षण ले रही है। कविता हाल ही में अपनी ससुराल बागपत के बिजवाड़ा गाँव में आई हुई है, जहाँ कविता दलाल बड़ौत में वनस्थली पब्लिक स्कूल में कार्यक्रम में शिरकत करने पहुँची थी। इसी दौरान कविता दलाल ने हैदराबाद रेप कांड पर रोष व्यक्त किया। Punjab Kesari टीवी के लिए बागपत से विवेक कौशिक की रिपोर्ट।